नमस्कार बहुत बहुत स्वागत है मदपे वेश उत्रस गड़ के हमारे स्कास पुलिटिन में मैं हूँ आपके साथ है दिवया सिंग खबरों की शिरुवात करेंगे लेकिन उससे पहले नजर इस वक्त की सुर्खियों पर जगदलपूर में मेडिकल कॉलेज का हाल बेहाल छट से तपक रहा पानी मरीज के साथ परिजन भी हो रहे है परिशाद जगदलपूर में साइकल रैली का आयोजन निरवाद चक नामा वली का विश्रे से संच्रिप्त पुन्रेक्षर के जागुपता के लिए या आयोजन शहीद पार्क में बलपत सागर तक्निकाली रैली बिलासपूर में सीमडी कॉलेज में फ्रेशर पार्टी का आयोजन शात्र शात्रा उन दीरंगारंग प्रस्तूती मौके पर मौके पर मौजूद रहे तीन हजार से ज़ादा शात्र शात्रा है जांजगीर चापा में अबकारी विवा की लापर वही आई सामने शराब की बोटल में निकाला मरा हुआ साप और रिलाके में फैली संसरी और जांजगीर चापा में भतीजे ने चाचा पर धारदार हदिया अर्से किया हमला हमला करड़े किम वह मौके से पराग और लिस्ट में आरोपी को किया गर्फ़ता चले बुलिटिन की शुरुवात करते हैं खास कबरों के साथ फ्राइपुर में कॉंग्रस चुनाप समिती के बैठक खत्म हो गई है जो आनकारी के मुताबिक भानू प्रतापूर में उप्चुनाप के लिए आए 14 नामों पर कॉंग्रस हाई कमान जल्द निर्नर लेगा और वही इस बैठक में सुर्गे मनोज मंडावी की पतनी सावित्रु मंडावी का नाम भी शामिल है जो सबसे आगे है वही PCC चिफ मुहन मरकाम ने कहा है कि 15 अतारेक को नामों पर फिर से प्रदेश चुनाप समीती के बैठक होगी और उस दिन परत्याश्य के नाम पर मुहर लगे इस बैठक में मुख्य मंत्री भूपेश बगेल भी सामिल होंगे खबर आपको राइपूर से बता रहे हैं जहां उप चुनाप के लिए 14 नाम सामने आये हैं और कॉंग्रस चुनाप समीती की बैठक जो है वो अब खत्म हो गई है और इस बैठक में मुख्य मंत्री भूपेश बगेल भी शामिल होए है आप तस्विर में देख सकते हैं कि बैठक में खुद मुख्य मंत्री भूपेश बगेल सामिल हुए हैं और राइपूर में कॉंग्रस चुनाप समीती की बैठक जो है वो अब खत्म हो गई है शुत्रों के मुताबिक भान प्रताप पूर में उप्शुनाप के लिए 14 नामों में पर कॉंग्रस हाई कमान जल्द नर्ड़े लेगा वह इस बैठक में स्वर्गिये मनोज मंडावी की पतनी सावत्री मंडावी का भी नाम शामिल है जो सब से आगे है और राइपूर में मुख्यमंतरी भुपेश वगिल ने भानू प्रताप पूर पर उप्शुनाप की बैठक को लेकर प्रस कॉंफरेंस की है वैस बैठक के बाद मुख्यमंत्री भुपईश बगेल ने कहा है कि मैंने नागरी का पोर्ती निगम और चिटफंड गोटाले की जाच की मांग की हैं और इसके लिए उन्होंने प्रवर्तर निदेशाले यानि की E.D. को दो पत्र भी लिखे हैं इसके साथ ही उन्होंने कहा है कि मैंने प्रवर्तर निदेशाले को पत्र लिकर शोतिसगड में वर्स 2004 से 2015 के बीच हुए नान घोटाले की जाच की जाने की मांग की है सियम बगेल ने कहा है कि अगर 15 दिनों के अंदर E.D. जाच में कोई कारवाई नहीं करती है तो नियाले में याजी का दायर की जुआएगी प्रणान मंद्री जी ने कहा है मैंने इडी को आज पत्र लिखा है कि नान घोटाले में सियम मेडाम सियम सर सब के नाम आए हुए है और इडीक पास पहले से ही जाच चल रही है उस समय जो जात अधिकारी है आपके सामने मीडिया सामने आके उन्होंने कहा था कि पैसा उस दोमेन में गया है जहां हम जा नहीं सकते जाच नहीं कर सकते वहां सारे मीडिया होस के पास उसके क्लिपिंग होगी और उस समय जब उन्होंने कहा था यह पैसा उस दोमेन में गया है जहां हम जा नहीं सकते जाच नहीं कर सकते तो एडी को मैंने पत्र लिखा है कि इसकी ज सारे जो निवेसक हैं उसको एजेंट के निक्ति पत्र दिया गया था जो सत्ताधारी और स्वधानिक पत्रों में बैठे थे उनके दोरा विप्रित किया गया था और लगबख साड़े च्छाहजार करोड का गोटाला है और जगदलपूर में मेडिकल कॉलेज में सफाई की ल रही है सापसफाई की विवस्ता के नाम पर यहां इस्तिती पहले से भी खराब थी लेकिन अब तो शौचाले का पानी मरीजों के वाडों तक पहुंचने लगा है इतना ही नहीं शौचाले के इस्तिती इतनी खराब हो चुकी है कि अंदर तक जाना दुस्वर हो चुका है और जिसके चलते मरीजों के साथ साथ उनके परिवार जन भी परेशान हो रहे हैं वही अविनाश्र स्रिवास्तव ने कहा है कि यदि सभी खराब विवस्ता जल्द से जल्द ठीक नहीं की जाती है तो भारतिय यूवा मोर्चा कॉंग्रेस सरकार और प्रबंधन के खिलाफ अग्र आंदोलन करने को बाद्धे होगा दीमरापाल के रूप में एक जनता को बहुत बड़ी स्वागात दी थी स्वास के रूप में जब से चतिरगड़ में कॉंग्रेस की सरकार आई है स्वाईजय बल्राम कश्यप जी की जो इस वरिती में जो स्पिताल और चिकिसा माविद्द्यला बना गया है कॉंग्रेस ने उसका रख रखाव पूरी तरी के छोड़ दिया है आज जनता बहर सौच करने को मजबूर हो चुकी है जिस प्रकार से वहाँ पर गंदगी फैली वी है इससे साप प्रतित होता है कि सरकार स्वास के द्रिश्टी से पूरी इसनकी जो विवस्था है वो पूरी लचर है पूरी विवस्था वेंटिलेटर पे है यह बहुती चिंतनी विश्य है और अब खबर जगदलपूर से है जहां निर्वाचक नामावली का विश्य ससंश्यप्त पूर नरेक्षवक की जगरुकता है तो जगदलपूर में साइकल रेली का आयोज़न किया गया है पैडल फोर प्रेक्ट पाटिसिपेट एलेक्षवन की थीम पर यह साइकल रेली का योज़न किया गया है जुला निर्वाचक नामावली का विश्य ससंश्यप्त पूर नरेक्षवन 9 नवंबर से 8 दिसंबर के दोरान सभी मतदान केंद्रों में B.L.O. और अभिहित अधिकारी नियमत रूप से बैठ कर निर्वाचक नामावली के नय मतदाता का नाम जोडने काटने और सुधार करने का कारे करेंगे और निर्वाचक नामावली का प्रथम प्रकाशन हुआ है और इसके साथ ही अभ हम लोगों से ही आहवान करते हैं कि अगर किनीवी व्यक्ति का जिसका नाम छूट गया है या कोई अपना नाम जुड़वाना चाहते है या अपने नाम को कटवाना चाहते है परिवार में कोई ऐसे व्यक्ति है जिसका नाम अब मदाता सुची से कटवाया जाना है तो वो सम्मनित भीयलों से संपर कर सकते हैं और मदाता सुची में नाम जुड़वाना हो या संसोध तो आप लोग के माध्यम सभी सपील करूंगा कि इसे जो निर्वाचक नावावली के जो विशेश पुने रिच्छन का कारे चल रहा है उसमें हमारा सहयोग करे और जो निर्वाचक नावावली है उसको जितना जाता से जादा हम को शुद्ध करने हमारी मदद करे मैं उनके करें चुक्रगुजार रहा हु ओर जांजगीर चापा में पामगड की शुराफ दुकान की शुराफ लेने गए सुनसरी गाऊं की यूओं तो में मरा हुआ सानुं मेल की बतल में श्रीव दयाल बर्मन ने बताया है कि शराब काटून में भर कर आता है और जिसे हम वद्रत करते हैं शराब वियर हाउस से आती है ये शराब की बॉटले और बॉटल में 14 अक्टूबर 2022 का सील लगा हुआ है क्या नाम है अपका मेरा नाम स्रीव बर्मन क्यों से पत्पर है यहां पर यह जो अभी सांप वाला वो मिला है शराब यह सब लाए कहां से हैं मंगाय कहां से शराब कहां कौन से कंपनी अच्छा कब कब आया था यह सामान और खबर जांजगीर चापा से है जहां पामगड था शराब नगर एक यूवक अपने चाचा को पुष्टैनी संपत्ती के बटवारे के विबाद में तैश में आकर धारदार हत्यार से उनका उन पर हमला कर दिया और उनका जौन ले लिया है और हमला करके वो मौके से फरा आउटर हो गिया है। वह मामले पर पामगड पीलिस ने कारवाई करते हुए हत्य की आर आरोपी को जैजेपूर शृत्र से गिरफतार कर लिया है। साथी घटना में प्रयोक्त लोहे के हतियार को भी पॉलिस ने बरामत किया है और आरोपी को न्याईक अभिरक्ष्या में यानि कि न्याईक हिरासत में जील भेज दिया गया है और भारत जोड़ो यात्रा आज मालन पूर पहुची है और वही ग्वालियर सीमा पर भारत जोड़ो यात्रा पहुंसते ही ग्वालियर पोलिस की अंदेखी के कारण एक यूबक कट्टे को फरार करने का प्रयास कर रहा था वही कॉंग्रस के कारेकरता ने कट्टा छुडाने का प्रियास किया जिसमें एक व्यक्ति घायल हो गया है वही इस घटना की सूशना नेता प्रतिपक्षी डॉक्टर गोविंद सिंग ने ग्वालिय पुलिस को दी है वही कॉंग्रस कारी करताओन इस घटना को पोलिस की लापर वाही और अंदेखी बताते हुए थाने का घिराफ किया है और ऐसे असामाजिक तत्वों को गिरफतार करने की मांग की है हुआ है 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 आओ अर्गाली जी के रहत वत्तमा संबूचे देश में बाहरा था जोड़ो यात्रा चल लएगे बैड़े की आत्रा हमारे आज समापन में आधा मालों पर देका नहीं है लगता है वहां से हमारे साथी तक वहां चोड़ लेगा है वहां पर ना तो कोई स्वरक्षा बसता की वालियर पुलुस में और वहां पर एक हमारे कार्ण करता जो आत्री था बलवीर सिंग्स तोमर 55 चोटी तोमर उसको अचानक कट्टे से हमला किया था राइसे तीन सो आध्वी उने से उसको कट्टा चीन लिया गया उसके अगली चोट आई है पूल खच्चा रोगया है लेकिन कट्टा गाम वालों पर चीन लिया सब लोग उसको मारने को दोड़ विद्यार्थी परिश्ट के लड़ाई लड़ता आ रहा है और फिर विद्यार्थी परिश्ट को कई परिशानियों का सामना करना पड़ता है उन्होंने विद्यार्थियों की मांग को बताते हुए कहा है कि विद्यार्थी परिसत की सबसे पहली और महत्पूर मांग यह है कि आइडेंटी कार्ड बताने के बाद विद्यार्थी का किराया आधा लिया जाए उनको टिकर भी प्राप्ट कराई जाए और दूसरी मांग य अगर तीन दिन के अंदर विध्यार्थी परिशत की मांग नहीं मानी जोती है तो विध्यार्थी परिशत उग्रांदोलंग को बात देठोंगी वही जिसकी समस्त जिम्मेदारी शासन और प्रश्ट्रासन की कि कार्थिक पूर्णिमा के दिन 6 समुदाई के प्रथम गुरू नानक देभ की ज्वनती प्रकाशपर्व के रूप में मनाई गई आपको बताते हैं कि गुरु नानक देव ने ही सिख धर्म की नीव रखी थी इसलिए ये दिव सिख समुदाय के लिए विश्रेस महत्रय रखता है वही पूरे देश के साथ साथ छतरपुर जिले में भी गुरु नानक देव की जैंती पुरधीन भाम और हर्श अल्लास के साथ मनाई गई है वही गुरु द्वारा में विश्रेस पूजा अर्चना की गई है तक पश्रात लंगा और परसाली का वत्रण पिया गया है और शान के समय में गुरु नानक देव की शुवा यात्रा नगर में निकाली गई है शुवा यात्रा का जगह जगह पुस्त वर्शा कर स्वागत किया गया है और इस सबसे पर बड़ी संख्या में सिक्स समुदाई के लोग भी मौजूद रहे है करते लुवा है डरा कोस्ते और आनकोन चल्बश्ते चल्बश्ताय रहा है और वांकोर्ट में कर्वा जल्म के अपार में रहे है और करांकोर से कर्वान, चल्ब जल्म के लिएफना के दिल्कुल गरोड़ी का खिए जजदन के नहीं मानना थी और काला पीपल सिखो के पहला गुरु नानक देव के प्रकाशपर्व के पर गुरु सिंग सभाद्वारा प्रभाद फेरे निकाली कई है प्रभाद फेरी का कर्मच्वारी कॉलनी के से पंच मुखी चौराहे होते हुए वापस गुरुद्वारे पर समापन हुआ है गुरुद्वारे पर निशान साहिप की सेवा भी की गई है और इसके बाद सुबह ग्यारे बजे से किर्तन अरदास के बाद गुरु का डूट लंगर का कारेक्रम हुआ है और इस कारेक्रम में महिलाएं और बच्चों ने बड़ चड़ कर हसा लिया है और नगरवासियों ने लंगर का प्रशाद ग्रहन किया है इस अफसर पर काला पीपल गुरु सिंग सभा अध्यक्षे हरवंदर सिंग पाहुजा करतार सिंग गुर्दत्ता परमजीत सिंग समित तमाम लोग मौजूद रहें और कॉंग्रेस पार्टी के पूर्वर राष्ट्रिय अध्यक्षवर वर्किंग कमेटी के सदस से राहूल गांधी की भारा जोड़ो यात्रा के समर्थन में सिंग्रोली से सीधा होते हुए उप यात्रा कोल 8 नमबर को रीवा जुले की सीमा पर पहुंशी है जिसका गुड विधान सभान तरगत बदवार सोलर प्लोट के पास किसान कॉंग्रेस के जिला अध्यक्ष निपेंदर सिंग पेंटू द्वारा उनके साथियों और पदाधिकारियों के साथ स्वागत किया गया है वही कॉंग्रेस के जिला अध्यक्ष और उनके साथी पदियात्रों में शम्मेलित हुआ है और बिलासपूर की पाश कॉलरी विनुवा नगर और सैवन गली में स्वरगी देव नारायन सिंग ठाकुर के माकान के साइड में और सतेश अगरवाल के मकान के साइड में प्रोफेशर दौरबा चटर जी ने नगर निगम की रोड पर कपजा करने और मकान बना लिया है कपजा करके वो मकान बना लिया है जबकि सिविल कोट विलासपूर ने 4 मार्च 1993 को अपने नर्डे में कपजा को ना हटाने संबंदी दौरबा चटर जी की याचिका को खारेज करते हुए कपजे को अवैद बताते हुए नगर निगम की कपजा हटाने संबंदित नोटिस को सही ठराया था नगर निगम ने कपजा हटाने का आधेश दिया था कबजा होने से कॉलनी वासियों को परेशानी होती है और जब कॉलनी वासी पार्किंग और अवैद कबजे की शिकायत करते हैं दुर्बा चेटरजी और अनुप चेटरजी सरकारी कर्मच्वारी होते हुए भी दबंगई दिखाते हैं बिलास्पुर में गुंडो द्वारा कबजा करने की घटनाएं आम बात है लेकिन अब सरकारी कर्मच्वारी भी इस राह पर चले तो यह अश्योब नहीं है अब जो अठीकरमन बनाया उस संबंद में हम लोग जब बारबार अठीकरमन हटाने के लिए कहते हैं मुहलेवाले कहते हैं इस संबंद में वह वाज़वाद करते हैं जिससे जो है यहां पर वातावरन खराब हो जाता है और आए दिंग इस तरह के होता है इसलिए इस अठीकरमन को हटाना नितांत आवश्यक है और चुकि मामला जो है पोल्ट से भी हो गया है और नगर निगम को उसको अपने पजेशन में लेना चाहिए चुकि अब ही आपने नगर निगम में कब सिकायद की थी हमने और सटी सग्रवाल के परिवार से उसको सही तुरुप से सिकायद किया था उनको निर्मान कारे में बार बार बाधा करते रहते हैं और बिलासपूर में तकतपूर अदेक संख्या में किसान कलेक्टर ओफस पहुंचे हैं और अपने इस शिकायद को लेकर कलेक्टर ओफस में उन्होंने बताया है कि उनका रकवा 660 जो पोटल में प्रतीत नहीं हो रहा है इसका लाव समर्थन मोले किसानों को नहीं मिल पुरिधाम सभा तकतपूर तकतपूर तकतन प्षसिल से हम लोग है किसानों के साथ में आये हैं और जिस तरह से गराम ठाकूर कापा तकता तकतपूर और उनका पुरे गाऊं का जो रगबा है वो फरल पोटर्ड में नहीं आ रहा है वहां का जो किसानों का जो रगबा है जुरो बतार बतार रहा है ऐसे परिस्टी में गाउं में दहफत ब्यापत था और इसी बीच मैं जिला पंचाई फदफ से होने के नाते उस गाउं का दौरत गिया वहां बतायागा कि हम मेहनत किये हैं लेकिन जोड़वाने में अधिकारी रूची नहीं ले रहे हैं और इसकारण हम खरीदी से वंचित हो जाएंगे मैं ततकाल निर्ने लेते हुए गाउं आफियों को किसानों से आगरह किया कि हम एक जिलाधिस महोटों के फवपेंगे और इसमें हम चाहेंगे कि जिस प्रकाद शतीव फरकार की जिननीतियों के कारण हमारे किसानों का जो रगबा कट रहा है यह कभी भी बरदास्त नहीं किया जाएगा मैं उग रांदोलन के लिए तयारा रहूँगा क्योंकि इस तरह की जो अगर हमारा खेट हम वो रहे हैं जिस खेट में और उसका धान नहीं बेच पाए तो यह इस से दूर भाग एक कुल बात नहीं हो सकता और इसलिए पूरे गाओं के लोग और किसानों के साथ हम लोग आये हैं मैं और कलेक्टर मोदे से भी आगरा करूँगा कि इस तरह की जो समस्या हैं उनको तोरी तर निराकरन करें और यथा किसान और आगे की कावाहे के लिए और फतन रहेंगे जितका भी जमीन हैं तिमा के सब जन के पूरा जमीन हैं पूरा कड़ गए पूरा जीरो बता थी एक घर बर हमन पटवारी तसील तक के बिंगे हैं पर आज तक के कोई सुन्वाई नहीं होएं तो अई हम चाहत हैं के तत्काल जुड़ा है तब हम धान बेच पावो सब करजा लिए लिए बीठे हैं और कर जला फेर इस्रम कहां दे सको हमर ठाकुर कापा के तहसील सक्रिये और पटवारी हलका नंबर और अब खबर डोंगर गाउं से है जहां चमार राय टोला गाउं सित्य प्रात्मिक श्वाला भवन में स्कूल का भूमी पूजन कारेक्रम था वही बूमी पूजन कारेक्रम में विधायक को पहुंचना था वही गौरिश्रंकर साहू ने बताया है कि सरपंच और ग्राम व पहले ग्राम करगी में समाजिक कारेक्रम में भी विधायक दलेश्वर साहू नहीं पहुंचो और इसी कारण से ग्राम में काफी आक्रोश्यत है और मंसोर जिले के गरोट तहसिल के अंदर शकुद्वार का तीन दिवस्य मेला लगता है और ये मेला कार्थिक पोडिवा से तीन दिन पहले से लगना शुरू होता है इस मेले की मुखे विश्यस्ता ये है कि जो लोग दुरघटना से अगोगती मौत मरते हैं ऐसे लोगों की आत्माय भटकती है और ऐसी मान्यता है कि मान्यता के साथ उन आत्माओं से छुटकारा पाने के लिए परिवार द्वारा शंकु द्वारा मेला कर पूजा पाठ कर आत्माय आकर खेलती हुई नजर आती है और आत्माओं का खेल शंकु द्वारा मेले में देखने को मिलता है अगोगती से मुक्ती पाने के लिए आत्मा आती है और पूजा पाठ करने के पश्चात आत्मा से परिजन मुक्ती पाते हैं इससे मुक्ती पाने के लिए तेरस से कार्तिक पूर्णिमा तक तीन दीनों का ये मेला लगाया जाता है ये शंकूदार मेला गरोड से करीब 30 किलो मेटर दूर लगता है यहाँ पर दूआ पर यूग में भगवान सरी कृष्ण ने शंकाशुर नाम के राक्षष का मार के उसका स्यम का उद्धार भगवान कृष्ण दुवारा हुआ था इसलिए मरत आत्माओं को शांती मिलती है अधोगती वाली जो भी आत्माओं हो जाती है मतलब अधो गती की गंती में आने के बाद में इनकी आत्माओं को शांती मिल जाती है और यह 200 वर्षच से करी मिला लग रहा है यह शंकूदार शेत्र गांदी सागर डेमभ बना उनसाड में तब्से उसके बेक वाटर के डूप शेत्र में आ गया है अभी जलाशे में जलमगन है अभी जहां वर्तमान इस्तिती में मिला लग रहा है यहां से 7 किलोमेटर दूर मुख्य शंकुदार इस्थान है और अभी वहां से भेरुजी महाराज लाके यहां बिठा दिये गए हैं और करीब करीब यहां साजापूर, उजेन, सुजालपूर रदलाम, धार, राजस्तान, महाराज तक के लोगवाग यहां अपने आत्माओं को शंति के लिए श्रान करने के लिए आते हैं और अब खबर सरायपाली से है, ठाना सिंगोडा पोलस के द्वारा वहां चेकिंग के दौरान मुख्वीर की सुचना पर अंतर राज्ये वहां चोर गिरोग के पांच व्यक्ति गिरफतार किये गए हैं वही आरोपियों के कबजे से एक बिना नंबर की कार भी परामत की कissä है, आपको बता दे कि वहां के कोई भी काघजात या वहां के मालिकाना हट सम्बन्दी कोई दस्तावेश आरोपियों के पास नहीं पाए गए हैं फिलालकोले सारोपियों को गिराफतार कर नाइक रिमान में भेज दिया है। इसलिए पांचो आरोपि के खिलाफ एक्चालिस एक्चाल अबलिक तिन सो उन्यासी की कारवाई की गई और जुडिस्यल दिमान में भेज गया। सर आरोपि कहां के रहने वाला थे और उन्हें गाड़ी कहां से शुरी करना कुछ बताया है। इसके संबन्द में आरोपि कारवा गुर्मन जवाब दिया गया है। लेकिन उपता आरोपि महराश्ट चंदरपूर जीले से होना बताया है। गाड़ी कहां की पार्सिंग है क्या नंबर है पुच। गाड़ी में किसी प्रकार का नंबर नहीं था। और खबरों में आगे बढ़ते वे बात जगदलपूर की कर लेंगे। कि तलवार लहरा कर लोगों को डरा धमका रहे थे। वही सूचना पर पोलिस ने पहुँचकर यूवकों को गिरफतार कर लिया है। वही पोलिस ने आरोपियों के खिलाफ आमसेक्ट के तहत मामला भी दर्श कर दिये हैं। कुछ वेक्तियों के द्वारा गुरिया बाहर नालग शित्र में धारदार तलवार लहरा कर लोगों को ब्रहयकरान करने की ज्यानकारी प्राप्त हुई थी। और उक्त सुचना के अधार भारत थानाप्रभारी सिटी गोतवाली एमन साहू एवं डिस्पी प्रोवेजनर आसीस कुमार नेताम के नतित्तों में कर वही हेतु टीम गठित कर रवाना किया गया था। और उक्त टीम के दोरा इस मामले में पांच संदहियों को गेरावंदिकर पकड़ा गया हैं जिनसे पुछताच करने पर जिन्होंने अपना नाम अलफाज अली, हरे कृष्ण पांडे, मुहमत सैफुद्दीन, रितेश पटवा और मोयनुद्दीन सभी निवासी पुर्पूर का होना बताया गया हैं और जिनसे प्रक्रण के संबंग में पुछताच करने पर जो हैं इन सभी के द्वारा गुरिया बहार नाला शेत्र में धारदार तलवार लहरा कर लोगों को डराना भायकरांद करना सुइकार किया गया है और मेरे साथ मधिब रवेश रतिसगर की खबरों में फिलहाल इतना ही मुझे दीजी इजाज़त नमस्कार इमाचल का रिवाज जारी है फिर से कोंगिरस आरी है बातें खुशहाली की होंगी रुकी उम्मीदें पूरी होंगी अब कोंगरेस की पारी है और रिवाज भी जारी है पिर से कोंगरेस जो आएगी पुरानी पैंशन वो लाएगी पिर से कोंगरेस जो आएगी पुरानी पैंशन वो लाएगी आधी तंखा का होगा सहारा तो अब पैस लेगी बहरी है परेशान हर कर्मचारी है फिर माचल का रिवाज जारी है फिर से कोंगरेस आएगी है फिर से कोंगरेस आएगी पंदरा सो हर माह मिलेंगे घर के खर्चे चल निकलेंगे है हर घर लक्षमी जी आएगी खुशहाली फिर से चाएगी अब कोंगरेस की बारी है और अपनी दावेदारी है तीन सो यूनित मुफ्त मिलेगी महगाई का होगा हल पांच लाख नए रोजगार से रोशन होगा सब का कल अपनी सिम्मेदारी है और फैसले की बारी है स्टार्ट अप के लिए फंड मिलेंगे सब के सपने पूरे होंगे